के साथ जिसे आप समझ ना पा रहे हो, क्योंकि उधर भी त्यागी समाज है।
ब्रजेश जी, इंडिया अलायंस के घटक दल जितना मजबूत होंगे वो इंडिया को ही फायदा पहुंचाने के लिए मजबूत होंगे। तो ये तो बहुत अच्छा है कि अगर कांग्रेस अपने आप को मजबूत करने की कोशिश कर रही है तो ये तो अच्छा ही है, हमारे ही लोगों को जो है कहीं ना कहीं वोट में लाभ मिलेगा। जो 80 सीटों पे UTTAR PRADEsh में इंडिया अलायंस में राष्ट्रीय लोकदल, Samajwadi party और कांग्रेस लड़ेगी, तो उसमें कहीं ना कहीं अगर कांग्रेस मजबूत नहीं होगी तो फिर कांग्रेस का रोल कहाँ रह जाएगा।
जी।
तो ये तो इसमें हमें कोई गुरेज नहीं है।
क्या आप चाहते हैं कि इस अलायंस में mayawati भी है?
नहीं, बिल्कुल इस, इस अलायंस का स्वरूप बड़ा होना चाहिए, क्योंकि भैया झूठों से लड़ाई है, जुमलेबाजों से लड़ाई है।
ओके, स्वरूप में क्या होना चाहिए?
इस, इस अलायंस का स्वरूप जितना भारतीय जनता पार्टी विरोधी जो दल हैं, जो, जो, जो जनता की सेवा करना चाहते हैं, जो जनता को कहीं ना कहीं
कितना कितना क्या ख्याल है बहन जी के बारे में?
नहीं, बहन जी अच्छी अपने समाज पे पकड़ रखने वाली अच्छी नेता हैं, इसमें, इसमें कोई दो राय नहीं है, इसमें, इसमें ख्याल क्या होना है। और आ, मुझे लगता है अगर भारतीय जनता पार्टी का जो दबाव है उनके ऊपर अगर वो खत्म हो जाए तो उनसे अच्छी नेता कोई नहीं है।
तो अगर बहन जी को साथ लोगे तो वो जो भैया जी को सहारनपुर में लिए हो, तो अगर बहन जी को इधर लाओगे तो भैया जी जो सहारनपुर वाले हैं उनका क्या करोगे?
देखिए ब्रजेश जी, मैं ये नहीं कह रहा हूँ बहन जी किधर आएंगी ना, मैं इतना बड़ा व्यक्ति हो गया हूँ कि मैं इंडिया अलायंस के स्वरूप को डिसाइड करूं।
क्यों अभी तो मुंह भर भर के कह रहे थे कि हाँ हाँ आओ आओ, आप कह रहे हो नहीं नहीं मुझसे कोई मतलब नहीं है।
मैंने, मैंने बिल्कुल साफ-साफ कहा कि नहीं नहीं, देखिए जो भी सामान्य विचारधारा के दल हैं, जो, जो जनता के लिए दर्द रखते हैं अपने सीने में, उन सबको इंडिया अलायंस ये देश बचाना है, भारत बचाना है, भारत की जनता को बचाना है। आज लड़ाई बहुत बड़ी है, आज लड़ाई संविधान बचाने की है।
तो ये जो bjp का दर्द हुआ था आपके सीने में, इसका इसकी दवा मिली?
ये संविधान बदलने वाले हैं, नहीं ये संविधान बदलने वाले हैं, और संविधान अगर बदल जाएगा तो देश के अंदर दोबारा चुनाव नहीं होगा। इनकी मंशा साफ-साफ दिख रही है कि 2024 में अगर गलती से भारतीय जनता पार्टी चुनाव जीत गई तो देश में पुनः कभी चुनाव नहीं होगा। ये जो संविधान को बदलने के लिए आए हैं, जो बाबा साहब भीमराव अंबेडकर का अपमान कर रहे हैं, ऐसे लोगों को उखाड़ फेंकना चाहिए।
Thank you. Okay, Vanshraj Dubey दूंगा समय अंत में।